ड्रक्स केस में पकले गई शारु खान के बेटे आरेन का मामला अब पॉलिटिकल रंग में आ गया है। अब तक छोटे-छोटे नेता NCV पर आरोप लगा रहे थे कि वो आरेन को जान बूज कर फसा रही है। लेकिन अब महराष्ट के मुख्यमंतरी उदब ठाकरे ने इस हैं और ढोल बजाते हैं जबकि महराष्ट पुलिस काम करती है लेकिन खबरें सिर्फ यही छपती हैं कि बेल हुआ की नहीं। उदब ने यहां तक कह दिया कि NCV सिर्फ चिम्टी बर गांजा के पीछे पड़ी है और मुंबई पुलिस करोणों का ड्रक्स बरामत कर रही आरेन खान के पकड़े जाने के बाद से NCV पर लगातार सवाल उट रहे हैं लेकिन इसका दूसरा पहलू ये भी है कि आरेन को जमानत दिलाने के लिए शाहरु खान ने वकीलों की पूरी फौच खड़ी कर दी है लेकिन इसके बावजूद भी वो आरेन को रिहा नहीं करा पा रहे अगर NCV आरेन को वाकई फसा रही है तो कोट में बैठे जज़ को ये बात क्यों समझ नहीं आ रही बिना सबूतों के आधार पर कोई भी आदालत आरेन को जेल में नहीं रख सकती फिलाल तो इस मामले पर कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी आपको क्या लगता है क क्या वाकई NCV आरेन को फसा रही है अपनी राहे में कमेंड में दीजे और ज्यादा सी अपडेट्स के लिए हमारी चनल को सब्सक्राइब कीजे